हेलो गाईज, वेलकम बैक टो आवर चैनल, चलिए आज बनाते हैं हाइदराबादी पनीर, आपको लगता होगा कि पालक पनीर बनाए हैं, लेकिन नहीं हम हाइदराबादी पनीर बनाए हैं, कुछ प्राइसेज जो है साउथ इंडियन स्टाइल में डाला जाता है, तो ये व आकर नोटिपिकेसन ओल कर दीजेगा, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें आप तक तुरत पहुंचाए, चलिए देख लेते हैं, आज का रेसिपिक, यहां पर देखिए हम पेन चढ़ा चुके हैं, तेल डाल दिये हैं, यहां पर दो मीडियम साइज का पियाज को हम र पोटे कर लेंगे, ताकि पियाज और टमाटर थोड़ा सा गल जाए, इसी में ही हम सारे मसाला को भी डाल देंगे, यहां पर हम देड चम्मच, हम यहां पर पाव भजी मसाला, और एक चम्मच गरम मसाला को डाल दिये हैं, डालने का बाद इसको अच्छा से मिला लेंगे, और यहां पर हम करीबर वान फोर्ट कप हम यहां पर हम ले देशि Taylor's coconut को जाहें, आपके पास अगर हो ताजा नरियल तो उसको भी आप डाल सकते हैं, यहां पर हम देशी पालक साब को ले लिये हैं, और एसी ही भोग्यधे च्छोटा च्छटा पत्था था, तो उसको हम तुरट करके अच्छा से हमनों भून लेंगे देखिए इस टेस तक भून लीजिएगा फिर ठंडा करके इसका एक पेश्ट बना लीजिएगा यहां पर हम पेन चड़ा चुके हैं और कुछ खड़ा मसाला को डाल दिये हैं इसको दिखाने पाएं मेरा बेटा डाल दिया तु हैं पालकसा को उसको हमनों इसी में डाल देंगे यह बहुत जल्दी उचलने लगता है हाथ उत में तो आप थोड़ा कैरफुली ही इसको बनाईएगा क्यूंकि बहुत ज्यादा उचलता है मेरा बेटा का उपर भी उचल गिया है वो कैमरा पकड़ा है तो इसलिए हम यहां पर फोड़ा से बंद करकर के ही मसाला को डाल रहे हैं यहां पर हाप टीस्पून हल्दी पाउडर को डाल दिए है और वां टीस्पून हम यहां पर ही चाट मसाला को डाले हैं चमच बहुत चोटा था बुलके दोबा डाले हैं और इसको अच्छा से अब हम लोग मिला बहुत ज्यादा उचल रहा है पूरा मेरा कीचन काउंटर को पूरा खराब कर दिया है उचल उचल के मेरा ही गलती है कि हम इसको पेन में बनाए हैं कड़ाई में बनाते तो इतना उचलता नहीं ही हम यहां पर ही दोहर मीच को डाले वी मेरा बेटा डाल दिया है फटपट से डाल दे रहा है और रान्हीं कर रहा है तो इहां पर हम रभाव्य स्श्यılar पनीर को क्यू साइज में 가ट के रखे हैं उसको डाल तो उसको हम डाल दियें, डालके अब अच्छा से मिला लेंगे, जबकि हम चाट मसाला दियें, चाट मसाला में नमक रहता है, तो उसको अंदाजन रखके फिर नमक डालिएगा, यहां पर हम स्वाद अनुसर नमक को डाल दिये हैं, और इसको अच्छा से मिला लेते हैं, और ह बहुत ज्यादा उचल रहा था यहां देखिए पूरा खतम हो गया है धकन जो है यह देखिए धकन का हालत क्या है तो आप सो सकते हैं तो यहां पर हमनों का पूरा बन के त्यार हो चुका है हाईदरवादी पनीर चलिए अब हम आपको प्लेटिंग करके दिखा देते हैं उसक बढ़े हां दिखेगा बोलके अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कॉमेंट सेर कीजिएगा और जितने भी नए दोस्त देख रहे हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा सब्सक्राइब करके बेल आइक उनको दवाकर नोटिपिकेशन ओल कर दीजेगा ता कर दो